सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देखिए पहला प्रश्न क्या है, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, FAO मतलब फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर पूछ रहे हैं आपसे, बताओ। रोम इटली में है। वैसे फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से बताऊं तो आपको इसकी स्थापना होती है 16 अक्टूबर 1945 में, इसीलिए तो 16 अक्टूबर को हम वर्ल्ड फूड डे के रूप में मनाते हैं। एक नेशनल फूड डे भी हम मनाते हैं जो 24 अक्टूबर को। अच्छा, 24 अक्टूबर को और कौन कौन से दिन मनाते हैं हम? यूनाइटेड नेशन डे, पोलियो दिवस भी हम मनाते हैं 24 अक्टूबर को ही। और एक वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे भी होता है, वो हम 7 जून को मनाते हैं। और फूड से एक अवार्ड भी याद आएगा आपको 2021 का, वर्ल्ड फूड अवार्ड, विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 का किसे मिला? शकुंतला थिलस्टेड को। अच्छा, शकुंतला से एक नाम आपके जहन में आता होगा, शकुंतला देवी। अगर आपसे प्रश्न कभी पूछ लिया जाए कि किस महिला को मानव कंप्यूटर के रूप में जाना जाता है तो शकुंतला देवी। मूवी भी बनी है इनके ऊपर तो, तो आपको याद होगा। और वैसे रोम इटली में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का भी हेडक्वार्टर मिलेगा, जिसे 2020 का नोबेल पुरस्कार, नोबेल पीस प्राइज मिला था। और 2021 का तो हमने पढ़ ही लिया, मारिया रेसा और दमित्रे मुरातोव को मिला। फिर देखिए 2021 का बुकर पुरस्कार किसे मिला, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। डायमंड गलगुट को मिला है, साउथ अफ्रीका के हैं ये, इन्हें इनके नॉवल इनके नॉवल द प्रॉमिस के लिए मिला है ये पुरस्कार। अगला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, 2021 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसे मिला? तो आंसर होगा डेविड डायोप को। ये फ्रांस से हैं, इन्हें इनके novel at night all blood is black के लिए ये पुरस्कार मिला है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं आपके, इनको ध्यान से सुना करो आप लोग। वैसे आप सभी तो पुराने स्टूडेंट्स हो, लेकिन फिर भी अगर एक आध कोई पहली बार इस वीडियो को देख रहा है तो आपको बता दूं, ये स्टैटिक क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर से ही निकाले जाते हैं, क्योंकि स्टैटिक ऐसे निकालने बैठोगे तो बहुत सारी बुक्स पड़ी हुई हैं, मेरी पढ़ाने की जरूरत नहीं है, कोई भी बुक ला करके आप खुद पढ़ सकते हो। लेकिन देखने को जैसा मिलता है एग्जाम में, आजकल का ट्रेंड बदल रहा है। Current affairs पे ज्यादा जोर दिया जाता है कि स्टूडेंट कितना ध्यान से Current Affairs को पढ़ रहा है, और उसी Current Affairs में कुछ स्टैटिक पार्ट्स आ जाएंगे, वही आपके पूछ लिए जाते हैं एज ए स्टैटिक मान लीजिए, एज ए करंट आप मान लीजिए। तो इन वीडियोस को भी बिल्कुल ध्यान से, ध्यानपूर्वक देखा कीजिए। और ये तो आपके रिवीजन वाली क्लास है, ये एक शीट आ गई, ये रिपीट होगी। इस बार याद नहीं हुए अगली बार याद हो जाएंगे, अगली बार याद नहीं हुए उसके अगली बार याद हो जाएंगे। ये इसका फायदा है रिवीजन का। और अगर ये अच्छे लगते हैं वीडियोस, प्लीज इनको सपोर्ट जरूर करें। वीडियोस पे बिल्कुल भी व्यूज नहीं आ रहे हैं तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी अपने दोस्तों के साथ में, अपने अगर कोई परिवार में पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनके साथ में प्लीज इन्हें शेयर जरूर करें और लाइक करना मत भूला करें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा विजय भटकर को। और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? परम 8000 था। और वैसे आपको पता है ना, विश्व का सबसे फास्ट सुपर कंप्यूटर जिसका नाम है फुगाकू, ये जापान का है। और कंप्यूटर को लेकर के एक डे भी होता है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे 2 दिसंबर को मनाते हैं हम। जी ट्वेंटी ट्रोइका में अभी कौन सा देश शामिल हुआ? तो आंसर होगा भारत। तो अब इसमें हो गए हैं तीन देश, भारत, इटली और इंडोनेशिया। और आप जानते ही हो इंडोनेशिया जो है ये 2022 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा, 2021 में इटली कर ही रहा है, 2020 में सऊदी अरब ने की थी और भारत का नंबर आएगा 2023 में। जी ट्वेंटी में 19 देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन है। अच्छा बताइए, 2021 में बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवात उठा था जिसका नाम था जवाद, इसका नाम किसने रखा था? सऊदी अरब ने रखा था। बाकी 2021 में दो तीन हमने पढ़े चक्रवात, जैसे कि अरब सागर में आया था ताउते, जिसका नाम म्यांमार ने रखा था। यास नाम का चक्रवात आया था, इसका नाम ओमान ने रखा था। बाकी गुलाब, इसका नाम पाकिस्तान ने रखा था। 2020 में दो चक्रवात हमने देखे थे, निसर्ग बांग्लादेश ने नाम रखा था और अम्फान थाईलैंड ने नाम रखा था। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री का नाम बताइए, सुचेता कृपलानी है, उत्तर प्रदेश की थी ये। और भारत की पहली महिला गवर्नर पूछेंगे राज्यपाल तो सरोजिनी नायडू, ये भी उत्तर प्रदेश की ही थी। अच्छा, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष का नाम क्या है? एनी बेसेंट है। पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे मिला था? देविका रानी को मिला था और अभी हमने दिया रजनीकांत जी को। बताइए पहली महिला लोकसभा स्पीकर का नाम क्या है? मीरा कुमार है। फिर बताइए राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 27 नवंबर को नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे मनाते हैं। और ऑर्गन डोनेशन में आप जानते हो नंबर वन स्टेट आपका तमिलनाडु है। वर्ल्ड एड्स डे मनाते हैं 1 दिसंबर को। इस बार थीम थी end inequalities, end AIDS and end pandemics, यानी कि असमानताओं को खत्म करो, एड्स खत्म करो और महामारी खत्म करो। वैसे 1 दिसंबर को भी नागालैंड ने अपना स्थापना दिवस भी मनाया, कौन सा? फिफ्टी नाइन्थ। बीएसएफ ने भी अपना सत्तावनवां स्थापना दिवस मनाया 1 दिसंबर को ही। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल भी याद रखो पंकज कुमार सिंह है। फिर बताइए विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, जैसा कि हमने कहा 2 दिसंबर को मनाते हैं, world computer literacy day. Theme क्या थी? Literacy for human centred recovery, narrowing the digital divide. और 2 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस यानी कि international day for the abolition of slavery के रूप में भी मनाया जाता है। बताइए राष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे, ये भी 2 दिसंबर को मनाते हैं। एक्चुअली में 2 और 3 दिसंबर की रात को आपको याद होगा 1984 की बात है ये, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। और कौन सी गैस लीक हुई थी उसमें? मिथाइल आइसोसाइनेट। उस कंपनी का नाम क्या था? Union carbide company. बताइए विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? 3 दिसंबर को। थीम क्या रही? विकलांग व्यक्तियों का नेतृत्व और भागीदारी, यानी कि leadership and participation of persons with disabilities. भारतीय नौसेना दिवस कब मनाते हैं? 4 दिसंबर को। और इसकी थीम थी स्वर्णिम विजय वर्ष। यहाँ हमारे नेवल चीफ है आर हरि कुमार। वैसे एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाते हैं और एयर चीफ मार्शल हैं विवेक राम चौधरी। आर्मी डे 15 जून को मनाते हैं और आर्मी चीफ हैं मनोज मुकुंद नरवणे। वैसे army chief of defence staff हमारे बिपिन रावत थे पहले पहले, जिनका भी निधन हो गया। और वैसे 4 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस भी मनाते हैं हम, पहली बार इसे हमने 2020 में ही मनाया था। बताइए विश्व मृदा दिवस वर्ल्ड सॉइल डे 5 दिसंबर को होता है और थीम क्या रही? मिट्टी की लवणता को रोकना, मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ावा देना, यानी कि halt soil salinization, boost soil productivity. International volunteer day कब होता है? अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस 5 दिसंबर को ही होता है। थीम क्या रही? Volunteer now for our common future, स्वयंसेवक अब हमारे सामान्य भविष्य के लिए। तो बताइए रोपवे सेवाओं का उपयोग करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना था? तो आंसर होगा वाराणसी। और आप ध्यान रखना, सार्वजनिक परिवहन के लिए रोपवे बनाने वाला भारत तीसरा देश बन गया दुनिया का। पहले दो कौन से हैं? बोलीविया और मैक्सिको। अभी किस फुटबॉल टीम ने South Asian football federation championship 2021 को जीत लिया? तो आंसर होगा भारत ने, नेपाल को हराया इसमें। अगर यूरो कप 2020 पूछेंगे तो ये इटली ने जीता, कोपा अमेरिका 2021 अर्जेंटीना ने जीता और 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप होंगे कतर दोहा में होंगे। बताइए विश्व खाद्य दिवस यानी कि वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर को, ये तो मेरे ख्याल से दो तीन बार पिछले वाली शीट में भी हमने पढ़ लिया। वर्ल्ड फूड डे अब आपको याद रहेगा 16 अक्टूबर और नेशनल फूड डे 24 अक्टूबर और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 7 जून, ऐसे याद रखो। चलो ये प्रश्न तो आपने पढ़ लिया, इसी में एक और प्रश्न जोड़ देते हैं। वर्ल्ड फूड अवार्ड विश्व खाद्य पुरस्कार किसे मिला? शकुंतला थिलस्टेड, या आप बोल दीजिए शकुंतला हरिके सिंह थिलस्टेड को। बताइए किस राज्य के मिंडोली केला को जीआई टैग मिला, जिसे मोयरा बनाना भी कहा जाता है? तो आंसर होगा गोवा। बच्चों को कोविड का टीका देने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? तो आंसर होगा तमिलनाडु। फोर्ब्स के द्वारा जारी विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग में 2021 में टॉप पे रहा था सैमसंग। सैमसंग ये साउथ कोरिया की कंपनी है, साउथ कोरिया सियोल में इसका हेडक्वार्टर है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का सीईओ किसे नामित किया गया? रितेश चौहान को। ये जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है ना, ये शुरू हुई थी 18 फरवरी 2016 को। तो किसानों को किसी भी प्राकृतिक आपदा के कारण अगर फसल का नुकसान होता है तो उस कंडीशन में उनको बीमा दिया जाता है। बताइए किस टीम ने आईपीएल 2021 का खिताब जीता? चेन्नई सुपर किंग ने कोलकाता नाइट राइडर्स को हरा करके। और एक का नाम और याद रखो, जैसे कि जो सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं उनको मिलती है ऑरेंज कैप, जो मिली थी ऋतुराज गायकवाड़ को, चेन्नई सुपर किंग के हैं। और जो सबसे ज़्यादा विकेट लेते हैं उनको मिलती है कौन सी कैप? पर्पल कैप, ये मिली हर्षल पटेल को, ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हैं। अच्छा, यहाँ पे आपको बताना है आईपीएल 2022 में जो होंगे वो कहाँ पे होंगे और दो नई टीमें इसमें शामिल हुई हैं, वो कौन सी हैं। अब बताओ किस समूह ने पहला ग्रीन बॉन्ड लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूरोपियन यूनियन ने, जिसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है। और कौन रवि शास्त्री के बाद भारतीय क्रिकेट कोच के रूप में कार्यभार संभालने के लिए तैयार है, मतलब बन गए हैं? तो आंसर होगा राहुल द्रविड़। बताइए नॉर्वे के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो आंसर होगा जोनास गैर स्टोर। नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो है, नॉर्वेजियन क्रोन यहाँ की करेंसी है। आप जानते हो नोबेल पुरस्कार, नोबेल शांति का नोबेल पुरस्कार ये नॉर्वे ओस्लो में दिया जाता है, बाकी तो स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं। और नॉर्वे से आपको याद होगा इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने अभी जो डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 जारी किया था उसमें भी नॉर्वे टॉप पे था, जिसमें भारत 53 नंबर पे था। और रिपोर्टर्स विद आउट बॉर्डर ने जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 जारी किया था उसमें भी नॉर्वे टॉप पे था, भारत 142 नंबर पे रहा था, ये भी ध्यान रखना। अच्छा बताइए किसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक जिसका नाम है यूफिल उसको लॉन्च किया? तो आंसर होगा BPCL, Bharat petroleum corporation limited, जिसके अध्यक्ष है अरुण कुमार सिंह, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। बताइए किसने ग्लोबल पीस फोटो अवार्ड जीत लिया? तो आंसर होगा आद्या अरविंद ने। ये बंगलुरु से है, सात साल की है ये। भारत की इक्कीसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी? बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दिव्या देशमुख। और पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी? तो एस विजयलक्ष्मी। चर्चा में रहा धुनुची नृत्य, ये किस राज्य से संबंधित है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल का ही है। और कुचिपुड़ी तो आप जानते ही हो आंध्र प्रदेश का है। कथकली और मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का है। जबकि तमिलनाडु का भारतनाट्यम है, कथक उत्तर प्रदेश का है और सतरिया आपके असम का है। ये क्लासिकल डांस है, इनको ध्यान रखना। जैव विविधता बायोडायवर्सिटी पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के पक्षकारों के सम्मेलन की पंद्रहवीं बैठक कोप फिफ्टीन कहाँ पे आयोजित की गई? कुनमिंग, चाइना में। भारत का पहला वन हेल्थ कंसोर्टियम लॉन्च किया जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने, बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ने। भारत का पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग समाधान लॉन्च किया तेलंगाना ने। और पीएमओ के नए संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया किसको? मीरा मोहंती को। अच्छा, किस शहर के डाक विभाग ने know your postman application launch किया था? तो आंसर होगा मुंबई। तो अब कल के Current Affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं।